What's up guys, welcome back to my channel. एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया मैं आप सभी बच्चों के लिए, जो कि अभी जस्ट मामिदाला जगदीश कुमार जी ने खुद ही अपडेट डाली है कि NTA announced that CUET UG would be conducted from May 15 to 31 and the result declared on June 30. India is gearing up for general election to elect its 18th Lok Sabha, the schedule for which is likely to be announced this month. CUET UG dates likely to be changed depending on the Lok Sabha poll schedule. मतलब आपका ये हिसाब बदलने वाला है। मतलब हो सकता है CUET UG के जो आपके एग्जाम्स हैं वो लेट भी हो सकते हैं। पहले तो मोस्ट प्रोबेबली नहीं करते हैं, लेट ही करते हैं, मतलब बच्चों को कम समय दें ऐसा नहीं किया जाता है। तो अभी देखिए बच्चों ने बहुत से कमेंट भी किया, sir website is continuously glitch, please restart it because glitch too many universities not visible. बहुत से मसले ऑलरेडी आ रहे हैं, धीरे धीरे करके बहुत चीज़ों को सॉल्व कर रही हैं। लेकिन एक बड़ी अपडेट ये निकल के आ रही है कि आपकी जो डेट्स हैं वो चेंज हो गई हैं। CUET UG की बड़ी अनाउंसमेंट आ गई है। मामिदाला जगदीश जी ने खुद बोला है कि मोस्ट प्रोबेबली डेट्स को बदल, बदल दिया जाएगा। और ये जो है ये एम जगदीश कुमार जी जल्दी अपडेट डालते नहीं है, इनकी अपडेट मतलब समझ लो पक्का होना ही होना है। इनने ही बोला था हाइब्रिड होगा, हाइब्रिड हुआ। इनने ही बोला था कि 28 फरवरी तक फॉर्म आएंगे, वो आ गए। तो इनने ही अब बोला कि डेट्स बदली जाएंगी, एग्जाम लेट हो सकता है, आपका रिजल्ट भी लेट हो सकता है। तो हर साल की तरह इस साल CUET फिर से लेट हो सकता है। बड़ी खबर है, वीडियो को लाइक करिए, सब तक ये वीडियो पहुंचाइए कि जी हाँ एक्स्ट्रा टाइम मिलने वाला है। बड़ी खुशखबरी भी कह सकता हूं मैं इसको। कुछ बच्चे जो प्रिपेयर थे उन्हें लग रहा होगा अरे यार हमें तो और पढ़ना पड़ेगा। जो नहीं प्रिपेयर्ड थे उनके लिए बड़ी खुशखबरी कि CUET UG अब लेट हो सकता है। This is a very big update. सबके साथ वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना और अपडेट्स लेकर मैं आता रहूंगा। Okay guys, all the best for your preparations.